ओम शांति। आप सबका स्वागत है आपके ही YouTube channel see the soul the truth lies within में। और आज हम कर रहे हैं 25 अप्रैल की रिकॉर्डिंग, जहाँ पे ईश्वरीय वरदान में परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम भिन्न भिन्न सीन्स को इस वर्ल्ड ड्रामा में हम सब आत्मा एक्टर हैं और हर एक आत्मा का पार्ट अपना अपना चल रहा है। हर देश का, हर मज़हब का, हर सिटी में, हर जगह अलग अलग पार्ट चल रहा है और किसी एक आत्मा का पार्ट या एक्टिंग दूसरी आत्मा से मिलती नहीं है। तो हम कैसे इन सारे डिफरेंट रोल्स को देखते हुए इस जगत पर हम कैसे इनसे डिटैच होकर के अपनी डिग्निटी को संभाल करके कैसे आगे बढ़े। तो देखिए परमात्मा इसको विस्तार में कहते क्या हैं। बाबा कहते हैं <coughs> माया व प्रकृति। माया मतलब कि पांच विकार, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, और प्रकृति मतलब ये शरीर भी पांच तत्वों का बना है प्रकृति, इसका भी अपनी एक्टिंग चल रही है। और लोगों के अंदर काम विकार, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार है, जिस कारण से वो उस तरीके से अपनी एक्टिंग कर रहे हैं इस वर्ल्ड ड्रामा में। तो उसके भिन्न भिन्न कार्टून शो, परमात्मा से क्या कहते हैं कार्टून शो। क्यों कार्टून शो? क्योंकि एक सत्य यह है, अगर आप महसूस करें और इसको रियलाइज करें कि कोई मरता नहीं है। कोई भी आत्मा जब शरीर छोड़ती है तो कोई मरता नहीं, उसको कहते हैं शरीर छोड़ना। उसकी एक्टिंग इस शरीर रूपी कपड़े में पूरी हुई, अब वो नेक्स्ट बर्थ में एक और शरीर धारण करेगी आत्मा और फिर से पार्ट बजाएगी। बस ये है कि कर्मों का हिसाब किताब, एनर्जी जो है उसको बैलेंस में लाने के लिए इस दुनिया में जो भी हो रहा है वो हो रहा है। <coughs> फिर बाबा कहते हैं माया व प्रकृति के भिन्न भिन्न कार्टून शो को साक्षी बन देखने वाले संतोषी आत्मा भव, तभी हम जाकर के संतोष हो पाएंगे। संगम युग पर बाप दादा की विशेष then संतुष्टता है। संतोषी आत्मा के आगे कैसी भी हिलाने वाली परिस्थिति ऐसे अनुभव होगी जैसे पपेट शो, कठपुतली का खेल। कोई आपसे बहुत क्रोधी होकर के आ जाए, आपसे बहुत लोभ की बातें करे, अहंकार दिखाए आपके सामने, अपनी महिमा करे, आपको नीचा दिखाए, लेकिन जो आत्मा के पास में ज्ञान होगा उसको ये कार्टून शो जैसा लगेगा। उसको लगेगा कितनी बचकानी वाली बातें हैं, कितनी कितनी भोली भाली आत्मा है जिसको अपना अस्तित्व ही नहीं पता है और वो झूठा अहंकार, झूठा क्रोध दिखा रही है। और क्रोध दिखा करके ये दिखाने की कोशिश कर रही है वो आत्मा कि मैं बहुत बड़ी हूँ, कि मैं बहुत समझदार हूँ, कि मैं राइट हूँ। लेकिन क्रोध कमजोरी की निशानी होती है।
<coughs> तो इसलिए उसको पपेट शो कह रहे हैं परमात्मा, कार्टून शो जैसे, कठपुतली का खेल। आजकल कार्टून शो का फैशन है, तो कभी कोई भी परिस्थिति आए उसे ऐसा ही समझो कि बेहद के स्क्रीन पर, अब जैसे हम मूवीज़ देखते हैं या आप यूट्यूब में कोई मूवीज़ देखते हैं, अगर आप ये भी वीडियो देख रहे हो कुछ समय के लिए है, वो मूवी देख रहे हैं, 1 घंटा 2 घंटा 1.5 घंटे की मूवी है, लेकिन पूरी दुनिया में हर एक आत्मा, आप और मैं एक्टिंग जो कर रहे हैं उसकी जो मूवी प्ले हो रही है वो बहुत ही लार्ज स्केल में हो रही है, जिसमें कि आपकी करोड़ों करोड़ों आत्मा है, अरबों खरबों आत्मा है जो अपनी अपनी एक्टिंग कर रही हैं, अपने अपने घर में, अपने अपने स्टेज में, अपनी अपनी सिटी में, अपनी अपनी कंट्री में। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं परिस्थिति आए उसे ऐसा ही समझो कि बेहद की स्क्रीन पर, बहुत बड़ी स्क्रीन है, बेहद अनलिमिटेड स्क्रीन पर कार्टून शो व पपेट शो चल रहा है। माया व प्रकृति, लोगों के अंदर lust है, anger है, greed, ego, अटैचमेंट, काम, क्रोध, लोभ, अहंकार है। और प्रकृति भी क्या है, हलचल में है। वेदर फोकास्ट देखें, कहीं पे टाइफून्स हो रहे हैं, कहीं पे जंगल जल रहे हैं, कहीं पे फ्लड्स आ रहे हैं, तो प्रकृति भी क्या कर रही है, वो भी स्टेबल नहीं है, वो भी फिसल रही है। माया व प्रकृति का ये एक शो है जिसको साक्षी स्थिति में स्थित हो, डिटैच होकर के, साक्षी होकर के अपनी शान में रहते हुए कि मैं एक महान आत्मा, अमर आत्मा, परमात्मा का बच्चा, सारे राजों को पहचान गया कि ये हो क्यों रहा है और इसको होना ही है, क्योंकि नई दुनिया आनी है, पुरानी दुनिया साफ होनी है और नई दुनिया आनी है। उसके लिए हर आत्मा ये काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार का एक्टिंग करेगी ही। मैं रहते हुए संतुष्टता के स्वरूप में देखते रहो, तब कहेंगे संतोषी आत्मा। और इसको करना कैसे, इस स्टेज तक कैसे पहुंचना है, ये बहुत ही ऊंची स्थिति है। इसलिए आपको 7 डेज का कोर्स ब्रह्मा कुमारी में करके और एडवांस विद्या लेनी पड़ेगी और मेडिटेशन के द्वारा अपनी वो स्थिति बनानी पड़ेगी, मेंटल स्टेट स्टेबल करनी पड़ेगी। अगर आप चाहते हैं करने के लिए तो ज़रूर जाएं ब्रह्मा कुमारी सेंटर आपके ही सिटी में और इसको ज्ञान को लें। इसके साथ ओम शांति।